नमस्कार, पंचकर्म घर पे कैसे करें? जी हाँ, आप में से बहुत सारे लोगों ने ये सवाल पूछा था कि क्या पंचकर्म घर पे कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो क्या टेक्निक है, और अगर नहीं कर सकते तो क्यों नहीं कर सकते, या किस तरह से इसे घर पे कुछ करने के कुछ टेक्निक भी आयुर्वेद में बोली है क्या? तो चलिए आज आयुर्वेद की संहिताओं में हम जानेंगे कि पंचकर्म घर पे कैसे कर सकते हैं या करना भी चाहिए कि नहीं। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं पंचकर्म घर पे कैसे करें। सबसे पहले पंचकर्म मतलब क्या होता है? पंचकर्म मतलब ऐसी चीज़ें, पांच ऐसी चीज़ें जिससे शरीर की शुद्धि की जाती है, क्लीनिंग की जाती है, इसीलिए पंचकर्म कहा जाता है। पंच मतलब पांच और कर्म मतलब तरीके, तो पांच तरीके शरीर को सफाई क्लीनिंग करना उसे पंचकर्म कहते हैं। ओके, तो क्या ये घर पे करने वाली टेक्निक है? तो उसका आंसर है नहीं। जी हाँ, बिल्कुल भी नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि इसके बारे में ऐसा नहीं कि मैंने पंचकर्म सेंटर ओपन किया तो मैं खुद बोल रहा हूँ। इसके बारे में जहाँ पे आयुर्वेद लिखा गया है, आयुर्वेद की संहिताओं में, वही आयुर्वेद के जो वैद्य हैं या जो बड़े से बड़े चिकित्सक हुए, उन्होंने कई सारे पैरामीटर्स दिए हैं। सबसे पहला पैरामीटर्स वो बोलते हैं कि पंचकर्म करने के लिए पांच में से कौन सा कर्म करना है, उसके लिए सबसे पहले ये डिसाइड किया जाता है योग्य और अयोग्य। योग्य और अयोग्य मतलब जिस व्यक्ति की बॉडी की क्लीनिंग करनी है वो व्यक्ति उस चीज के लिए सूटेबल भी है या नहीं है। एग्जाम्पल, सपोज आपको डायबिटीज़ है, ठीक है, आप डायबिटीज़ है, आप पंचकर्म सेंटर पे गए, बोले ठीक है मुझे पंचकर्म करो ताकि ये जो डायबिटीज़ की तकलीफ हो रही है वो कंट्रोल में हो जाए। तो आयुर्वेद में हम सबसे पहले ये देखेंगे कि आपकी बॉडी उस क्लीनिंग के लिए सूटेबल है भी कि नहीं, क्योंकि क्लीनिंग कब की जाती है? जब दोष बहुत ज़्यादा हो और व्यक्ति जो है वो थोड़ा सा बलवान हो, उसकी स्ट्रेंथ अच्छी हो, या उसके शरीर की अग्नि थोड़ा सा जो भी बल है अच्छा हो। अगर वो अच्छा नहीं है, सपोज आपकी वॉमिटिंग, वमन कर्म नाम का एक ट्रीटमेंट करना है, आपको एसिडिटी की बहुत ज़्यादा तकलीफ है और वमन करके आप चाहते हैं कि पूरा एसिड क्लियर कर दें ताकि ये बीमारी बार बार ना हो, बट अगर आपका शरीर ही इसके लायक नहीं है और वो कर्म करने जाएंगे तो उसके बारे में एक एग्जाम्पल देते हुए बोलते हैं कि जैसे कच्चा आम होता है, उस कच्चे आम का आप रस निकालने जाओगे तो क्या होगा, वो जो आम का फल है वो भी बर्बाद हो जाएगा, रस भी नहीं निकलेगा। ऐसे ही अगर आपका शरीर दुर्बल है, कमज़ोर है, प्रॉपर स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ नहीं है और आप क्लीनिंग करने जाओगे तो शरीर का सत्यानाश हो जाएगा, जो कि घर पे डिसाइड करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए पंचकर्म घर पे मुश्किल है। नंबर दो, आयुर्वेद के आचार्य, आयुर्वेद की जो संहिताएं हैं उसमें उन्होंने बोला है कि जो पंचकर्म होता है उसके पूर्व कर्म, प्रधान कर्म और पश्चात कर्म, ऐसी तीन कैटेगरीज होती हैं। कई बार हमें लगता है अच्छा वमन ही करना, मतलब उल्टी करनी है ना, ठीक है मैं पानी पी लेता हूँ, ऐसे उंगली डालता हूँ और निकाल देता हूँ, हो गया वमन है। या पेट साफ करना है तो मैं पानी पीता हूँ, लूज मोशन हो गया, या पानी का एनीमा ले लेता हूँ, बस इतना ही तो है। इसमें आप लोग कौन सा बहुत बड़ा काम कर रहे हो या कौन से इतना बड़ी चीज़ें कर रहे हो जिसके लिए इतने चार्जेस हैं या इतनी मेडिसिन यूज़ कर रहे हो।
होता क्या है, कोई भी चिकित्सा में जैसे पंचकर्म करना है, सपोज किसी व्यक्ति का वमन करना है या विरेचन करना है, तो पहले उसके पूर्व कर्म होते हैं। पूर्व कर्म अर्थात उस व्यक्ति के शरीर को तैयार किया जाता है। समझो कि कोई व्यक्ति है, दो चम्मच घी भी हजम नहीं कर सकता, तो पहले उसे औषधियाँ देते हैं। औषधि दे के उसकी जो अग्नि है वो ठीक करते हैं, दीपन पाचन रुक्षण उसे ये बोलते हैं। ये होता है पूर्व कर्म, मतलब मेन प्रोसीजर करने के पहले की तैयारी। ये होने के बाद फिर उसे घी जैसी चीज़ें पिलाते हैं, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, नॉर्मली पाँच दिन तक घी पिलाते हैं। घी पिलाने के बाद अगले दिन उसकी फुल बॉडी की मालिश करते हैं, स्टीम देते हैं और उसे रेस्ट देते हैं। ये पूरा एरिया आता है पूर्व कर्म में। इसके बाद जो मेन डे आता है उस डे पे शरीर की क्लीनिंग की जाती है। जैसे वमन है तो पेशेंट को सुबह पाँच बजे से लेके मालिश करेंगे, छः छः सवा छः तक मालिश और स्टीम देंगे। इसके बाद उसे औषधि देंगे और औषधि देने के बाद काढ़ा पिलाया जाएगा और फिर उसे वमन कराएंगे। ये होता है प्रधान कर्म। ये होने के बाद, उस दिन का प्रोसीजर होने के बाद उसको पाँच या छः दिन तक ऐसा नहीं कि बस हम उनको तेल घी कुछ भी खाने के लिए छोड़ देंगे, उनको मूंग का पानी, चावल का पानी, पतला खिचड़ी, ऐसे ऐसे धीरे धीरे उसकी अग्नि बढ़ाने का काम करेंगे। तो ऐसे कोई भी कर्म जो आयुर्वेद का है उसका पूर्व कर्म, प्रधान कर्म, पश्चात कर्म होता है और वो दस से बारह दिन का टाइम खाता है। ऐसा नहीं होता है कि आप आए, आपको औषधि दी, गले में उंगली डाला, उल्टी कर दी, बॉडी क्लीन हो गई। ये सारे प्रोसीजर, ये सारी चीज़ें घर पे करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए पंचकर्म घर पे नहीं किया जा सकता। कारण नंबर तीन आयुर्वेद की संहिताओं में बताते हैं हीन, मध्यम और प्रवर शुद्धि। अवर, मध्यम या प्रवर शुद्धि, ऐसे संस्कृत शब्द है। अवर मतलब कितनी क्लीनिंग करनी है। सपोज कि किसी को लूज मोशन कराना है तो कितना कराना है, दस बार कराना है, बीस बार कराना है, तीस बार कराना है। वमन उल्टी करा रहे तो कितनी बार कराना है, चार बार, छः बार या आठ बार। उसकी मात्रा उस पेशेंट की कंडीशन और बीमारी देख के डिसाइड की जाती है। ऐसा नहीं होता कि बस आप आ गए, कुछ भी दवा दे दी, ठीक है, चार छः बार पेट साफ हो गया और हो गया। ऐसा नहीं होता। उसकी कंडीशन कितनी है और फिर उसके बाद कौन सी औषधि से करानी है। जैसे करेले का रस पी लो, पेट साफ हो जाएगा, एरंड तेल पी लो, उससे भी पेट साफ हो जाएगा, त्रिफला, उससे त्रिफला खा लो या पी लो, उससे पेट साफ हो जाएगा, हरड़ से पेट साफ हो जाएगा, मुनक्के के पानी से पेट साफ हो जाएगा, आरगवत नाम की जो औषधि होती है उस पर मैंने वीडियो डाला है, उससे भी पेट साफ हो जाएगा। अब इतनी सारी औषधियाँ हैं तो इसमें से कौन सी औषधि डिसाइड करके उस पेशेंट का पेट साफ करना है, वो चेक करने के बाद उस दोष से डिसाइड होता है, ना कि मैंने एरंड का तेल पी लिया और पेट साफ हो गया तो मेरा विरेचन हो गया। पेट साफ आपका डेफिनेटली हो जाएगा, बट उसको विरेचन नहीं बोलेंगे, उसको प्रॉपर क्लीनिंग आयुर्वेदिक शब्दों में हम नहीं बोलेंगे। फिर आयुर्वेदिक संहिताओं में एक और कारण उन्होंने बोला है कि क्लीनिंग घर पे नहीं हो सकती, वो है अयोग, अतियोग और उपद्रव। अयोग मतलब समझो किसी को आप वमन करा रहे हो, बहुत ज़्यादा एसिडिटी है, बहुत ज़्यादा चर्म रोग है, सोराइसिस वेराइसिस, खुजली से वो आदमी परेशान है, ठीक है, या महिलाओं को पीसीओडी हो गई है, अब चेहरे पे उनको बाल वाल आ रहा है, हार्मोनल इम्बैलेंस है, हाइपोथायरॉयड हुआ है और आपने सोचा है वमन कराने, तो ये वमन प्रॉपर होना चाहिए। अगर जितना बॉडी की क्लीनिंग करनी थी वो नहीं हुआ, थोड़ा सा ही उल्टी हुआ और बंद हो गया, तो इसके कई सारे कॉम्प्लिकेशंस भी बोले हैं, जिसमें कि बोला है चर्म रोग फिर से पैदा हो जाना। जी हाँ, अगर आप जितना शुद्धि कर रहे थे उतना प्रॉपर क्लीनिंग नहीं हुई तो उसी से खुजली होना, चकत्ते आना, आर्टिकेरिया होना, बुखार आना, ऐसी तकलीफें होती हैं। एक ये प्रॉब्लम। प्रॉब्लम नंबर दो, अतियोग हो जाना, मतलब दस बार उल्टी करानी थी, उस पेशेंट को पच्चीस बार उल्टी हो गई, तो उससे चक्कर आना, बेहोश हो जाना, इंटरनल ब्लीडिंग होना और यहाँ बल की हानि होना, या यहाँ तक कि वो आदमी की मृत्यु भी हो सकती है, मौत भी हो सकती है, ठीक। और एक चीज़ बोली है, कोई भी क्लीनिंग में उपद्रव, उपद्रव मतलब उस चीज़ के कॉम्प्लिकेशन। सपोज आपको लूज मोशन हो रहा था या विरेचन आप कर रहे थे, अब विरेचन करते करते अचानक चक्कर आके आप बाथरूम में ही गिर गए, तो उस टाइम पे कौन सा व्यक्ति आपको उठाएगा? आपका बीपी डाउन हो गया, आपका शुगर डाउन हो गया, ठीक है, या आपको पेट में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्रैम्प्स आने लग गए, तो ये सारे जो कॉम्प्लिकेशंस है वो हैंडल कौन करेगा? इसलिए आप देखिए पंचकर्म जब भी, भी आयुर्वेदिक सेंटर में करते हैं तो वहाँ दो से तीन डॉक्टर लगते हैं, दो तीन स्टाफ होता है, क्लीनिंग स्टाफ होता है, इमरजेंसी मेडिसिन्स होती हैं। जी हाँ, हर पंचकर्म करते समय इमरजेंसी मेडिसिन्स रेडी रखनी पड़ती है कि सपोज किसी पेशेंट का बीपी अचानक से डाउन हो गया, अचानक से बीपी बहुत ज़्यादा शूट कर गया, इन सारे कॉम्प्लिकेशंस को हैंडल करना पड़ता है। अब ये चीज़ें घर पे कभी भी कोई पॉसिबल है नहीं और कर ही नहीं सकते। यहाँ तक कि पंचकर्म एक स्पेशलिटी प्रैक्टिस है। स्पेशलिटी मतलब पंचकर्म में इसलिए एमडी डॉक्टर्स होते हैं, ठीक, और इसके डॉक्टर उन डॉक्टरों के अंडर पे ये सारी क्लीनिंग की जाती है। तो इतने सारे फैक्टर होने के कारण आयुर्वेद में कहा गया है कि जो पंचकर्म है वो घर पे बिल्कुल भी नहीं हो सकता। कई लोग सोचते हैं कि ठीक है वमन मतलब आप भी काढ़ा पिला रहे हो, हम पानी पिला रहे हैं, पानी पी के उल्टी कर देते हैं, हो गया वमन, या पानी पी के लूज मोशन कर लेते हैं, वाटर एनीमा ले लेते हैं, नाक में कुछ डाल लेते हैं, हो गया, ये भी तो क्लीनिंग है। ये आयुर्वेद के हिसाब से क्लीनिंग नहीं है। आयुर्वेद में हमारा एम उल्टी कराना नहीं है। हम उल्टी करा के क्या कर रहे हैं, जो आपके शरीर में दोष बढ़े हैं, जो आपके शरीर में टॉक्सिन्स बढ़े हैं। सपोज कि किसी को यहाँ पे अब पाल्मोप्लांटर सोराइसिस है, किसी को पाल्मोप्लांटर सोराइसिस मतलब हाथ में सोराइसिस हुआ है, पैर में सोराइसिस हुआ है। अब वो जो दोष वहां तक गए हैं, जो बॉडी के टॉक्सिन्स हाथ के वहां तक गए हैं, उन टॉक्सिन्स को खींच के पेट तक लाना और पेट में लाने के बाद उनको प्रॉपर क्लीनिंग करना, ये काम हम पंचकर्म के थ्रू कर रहे हैं, ना कि बस पानी पी के गले में उंगली डाल के उल्टी कर देना, ठीक। तो ये जो प्रोसीजर्स हैं, इनकी जो कॉम्प्लिकेशंस या तकलीफ है और उनको मैनेज करना, हैंडल करना, वो सिर्फ और सिर्फ आयुर्वेदिक क्लिनिक, आयुर्वेदिक सेंटर या आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में ही हो सकता है। और पंचकर्म होने के बाद भी आपको पाँच, सात, आठ या दस दिन का रेस्ट करना पड़ता है। ऐसा नहीं होता बस आज पंचकर्म हुआ कल से मैं फिर से सब कुछ खाना चालू कर दूँ, ऐसा होता नहीं है। और अगर लोग इसे प्रॉपरली करते नहीं हैं तो इसके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस या तकलीफ भी है। इसलिए पंचकर्म नाम की जो चिकित्सा है या बॉडी शोधन या क्लीनिंग है, वो एज पर शुद्ध आयुर्वेदा, प्योर आयुर्वेदा, वो घर पे नहीं हो सकती। हाँ, अब कुछ लोग हो सकते हैं जो बोल सकते हैं अच्छा तो हॉस्पिटल में जाए, तुम लोग पैसा लेने के लिए बैठे हो, बस लूटने के लिए सेंटर खोल के रखा है। तो कोई भी चीज़ के लिए स्पेशलिटी लगती है, कोई भी चीज़ के लिए सामान, औषधि, प्रिपरेशन, नॉलेज, ज्ञान, ये सारी चीज़ें लगती है और वो उस एक्सपर्ट आदमी के अंडर में हो तो ही अच्छा, वरना ऑपरेशन तो आप घर पे भी कर सकते हैं। मार्केट में ब्लेड मिलता है, एनेस्थीसिया मिलता है, लेके आइए, पेट में लगाइए, फाड़ के निकाल दीजिए। आप में से कोई ऐसे करेगा? बिल्कुल भी नहीं करेगा। और जो लोग ये सोचते हैं कि हर चीज़ आयुर्वेद की घर पे ही हो सकती है, तो माफ़ कीजिए, आयुर्वेद घरेलू चिकित्सा नहीं है। आयुर्वेद वैद्यों के लिए चिकित्सा लिखी गई है। वैद्यों का काम है उस रुग्ण को देखना, चेक करना, कंडीशन देखना और उस हिसाब से इलाज करना। इसलिए चरक संहिता सूत्र स्थान के पहले ही चैप्टर में उन्होंने लिखा है, पुरुषम पुरुषम वीक्ष्य, हर एक आदमी अलग है, उसकी बॉडी में कितना क्लीनिंग, कब क्लीनिंग, कौन सा क्लीनिंग, पंचकर्म करने लायक वो है भी या नहीं, ये केवल चेक करके आयुर्वेदिक सेंटर पे ही हो सकता है। इसलिए पंचकर्म घर पे कैसे करें, पंचकर्म घर पे कैसे करें, ये अगर मन में है तो आप वो बिल्कुल भी मत कीजिए। कई बार ये हो सकता है कि गलत शोधन से आप अपनी और बीमारियों को बढ़ा सकते हैं। उससे अच्छा ज़्यादा बेटर होगा कि आप व्यायाम करें, प्रॉपर डाइट करें, लाइफस्टाइल फॉलो करें, तब तक ठीक है। पर हर शुद्धि, हर क्लीनिंग घर पे करना पॉसिबल नहीं है, तो don't try at this home, ऐसे करके हम पंचकर्म के बारे में बोल सकते हैं। ये वीडियो उनके लिए था जो ये बार बार पूछ रहे थे कि आप पंचकर्म घर पे कर सकते हैं। आयुर्वेद की जो शुद्ध संहिताएं हैं, स्ट्रिक्टली वो बोलती हैं कि पंचकर्म या बॉडी की कोई भी क्लीनिंग घर पे करने जैसी नहीं है। उम्मीद है कि पंचकर्म रिलेटेड ये जानकारी आपको समझ में आई होगी। और अगर आपको बॉडी की क्लीनिंग कराना ही है तो आपके नज़दीक में जो भी सेंटर हो, अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन नहीं है तो आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स जो होते हैं आप वहाँ पे करा सकते हैं। कई सारे ट्रस्ट होते हैं जिनके चार्जेस थोड़े कम होते हैं, आप वहाँ भी करा सकते हैं। और अच्छे डॉक्टर के अंडर में जाकर प्रॉपर टाइम दे के, प्रॉपर समय निकाल के आप बॉडी की क्लीनिंग कराइए, तब जाकर आपको पंचकर्म का पूरा सही रिजल्ट देखने मिलेगा। तो ये तो था पंचकर्म के बारे में। और पंचकर्म से जुड़े आपके कौन से डाउट्स हैं आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। उम्मीद है ये जानकारी से आपको पंचकर्म थोड़ा ज़्यादा अच्छे से समझने में मदद मिला होगा। आगे और कौन से टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।